इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके इंस्टाग्राम में आपके फ़िल्टर्स शो नहीं हो रहे या काम नहीं कर रहे तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इंस्टाग्राम में फ़िल्टर्स प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। इसके लिए आपको सबसे पहले अपना जो इंस्टाग्राम है उसे ओपन करना है। यहाँ पे आपका फ़िल्टर नहीं आ रहे हैं तो इसके लिए क्या-क्या करना है मैं आपको दो तीन तरीके बताता हूँ। सबसे पहले प्लस के आइकन पे जाइए, आपको फ़िल्टर कहाँ लगाना है देखिए। यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि स्टोरी वाले ऑप्शन में यहाँ पे फ़िल्टर्स कम आते हैं। यहाँ पे आप रील बनाएंगे तो आपको फ़िल्टर अलग मिलेंगे, यहाँ पे ध्यान रखिएगा इस बात का, और लाइव में अलग फ़िल्टर आते हैं। तो रील्स वाले ऑप्शन में आ गए हम, कैमरे वाले ऑप्शन में आते हैं तो ये आपको देख सकते हैं मिल तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़िल्टर आ रहे हैं। अगर आपको कोई फ़िल्टर ऐड करना है, जैसे कि यहाँ पे कोई फ़िल्टर ऐड करना चाहते हो आप, तो आपको यहाँ पे साइड में मिलेगा। पर मैं आपको बता दूँ कि आप अगर फ़िल्टर ऐड करना चाहते हो तो इसके लिए आपको जो स्टोरी वाला फीचर है वो इस्तेमाल करना पड़ेगा। रील वाले ऑप्शन में फ़िल्टर ऐड नहीं होते हैं। तो स्टोरी वाले ऑप्शन में हम आते हैं और लास्ट में जाएंगे तो यहाँ पे ये रहा ऐड करने के लिए। तो अगर आपको कोई नया फ़िल्टर ऐड करना है तो पहले स्टोरी वाला फीचर यूज़ करिए। अगली चीज़ है, मैं आपको बता दूं कि जैसे कि आप कोई नया फ़िल्टर या ट्रेंडिंग फ़िल्टर यूज़ करते हैं तो मैं बता दूं कि कोई कोई फ़िल्टर किसी किसी फ़ोन में काम नहीं करता है। यहाँ पे कैमरा क्वालिटी पे भी डिपेंड करता है और जो फ़ोन है उसके एंड्रॉयड वर्जन पे भी डिपेंड करता है कि उसमें आपका फ़िल्टर चलेगा कि नहीं। कई सारे फ़िल्टर होते हैं कई तरह के फ़ोन में नहीं चलते हैं। बाकी आप जो फ़िल्टर चला रहे हैं उसे किसी और के फ़ोन में चला के देखिए, शायद उसके फ़ोन में चल रहा, आपके फ़ोन में नहीं चल रहा हो। इसके अलावा आपको तीसरा स्टेप फॉलो करना है, आपको प्ले स्टोर में जाके अपने इंस्टाग्राम को जल्द से जल्द अपडेट कर लेना है। यानी इसको नया वर्जन डाउनलोड कर लीजिए, न्यू वर्जन इंस्टॉल कर लीजिए और आपका जो इंस्टाग्राम है उसमें आपके फ़िल्टर्स आने लग जाएंगे। एक आखिरी चीज़ और है, आपको जाना है फ़ोन की सेटिंग्स में। तो फ़ोन की सेटिंग्स यहाँ पर है, मैं देख चेक करता हूँ। अपने फ़ोन में सेटिंग्स खोलिए। तो ये रही मेरे फ़ोन की सेटिंग्स, मैं इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पे मैंने लॉक लगा रखा है, मैं लॉक को ओपन कर लेता हूँ। तो कर लिया है मैंने। नीचे आइए, आपको मिलेगा यहाँ पे ऐप्स, नीचे की तरफ चेक करिए, ये रहा ऐप्स वाला फीचर, इस पर टच करो। टच करने के बाद आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। आपको मिलेगा यहाँ पे इंस्टाग्राम, ढूंढ लीजिए नीचे की तरफ आकर। मैं नीचे करता हूँ, इंस्टाग्राम होगा वो, तो चेक करता हूँ मैं। ये रहा इंस्टाग्राम पे टच करो। इस पर टच करने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा स्टोरेज। तो ये रहा यहाँ पे स्टोरेज, इस पर टच करो और आपको यहाँ पे मिलेगा क्लियर कैशे। क्लियर डाटा मत करिएगा वरना आपकी आईडी डिलीट हो जाएगी, हट जाएगी, आपको दोबारा लॉगिन करनी पड़ेगी। क्लियर कैशे पे टच करें, क्लियर कैशे कर दीजिए और अब चेक करिए कि आपके फ़िल्टर्स काम करते हैं कि नहीं। तो आपका फ़िल्टर काम करने ज़रूर लगेगा। वीडियो पसंद आई है लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए।